हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप ठीक होंगे। दोस्तों, हमारे पास में एक फ्रिज की कंप्लेंट आई थी जो कि सैमसंग कंपनी का फ्रिज था और इन्वर्टर मॉडल। दोस्तों, कस्टमर की कंप्लेंट थी कि उसमें ओवर आइसिंग हो रही है, नीचे से पानी बाहर आ रहा है और उसका हैंडल भी टूटा होता। एक फ्रिज में तीन प्रॉब्लम थी। तो दोस्तों, हमने उसमें क्या किया, आइए देखते हैं, वीडियो में आपको बताएंगे। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले टाइम में आपको नई नई वीडियो मिलती रहेगी। तो दोस्तों, आइए हमारे साथ चलते हैं, वीडियो में देखते हैं क्या हुआ है।
जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, ये सैमसंग कंपनी का फ्रिज है, इन्वर्टर मॉडल। इसमें दो कूलिंग कोयल है, एक फ्रीजर में और एक रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट में। देख रहे हैं दोस्तों, इसमें ओवर आइसिंग की प्रॉब्लम थी। इसके बारे में मैं दोस्तों आगे एक्सप्लेन करूंगा ये प्रॉब्लम क्यों थी इसमें। देख रहे हैं ना दोस्तों, ये आइस इस तरह से, यहाँ पर भी आइस है और डोर पे भी आइस है। तो इसके लिए मैं अभी आपको आगे एक्सप्लेन करूँगा ये क्यों थी। और दोस्तों, इसमें दूसरी प्रॉब्लम यहाँ पर थी, बास्केट के नीचे पानी आ रहा था। आप भी देखेंगे दोस्तों, अभी ये रहा, ये पानी आ रहा था इसमें। ये दो प्रॉब्लम कस्टमर ने मुझे बताई थी। और तीसरी प्रॉब्लम और थी दोस्तों, इसमें इसका हैंडल भी टूटा हुआ था। एक लॉक हैंडल का टूटा हुआ था और एक डोर में भी लॉक होता है उसका। ये हैंडल इस तरह का होता है, ऊपर को उठाओ बाहर आ जाएगा, पेंच वगैरह नहीं होते उसमें। तो डक्ट हटा चुके हैं दोस्तों हम। अब ये फ़ैन मोटर और सेंसर के कनेक्टर हम निकाल रहे हैं जैक से। निकल गए हैं। सामने आप देख पा रहे हैं कूलिंग कोयल, एक कूलिंग कोयल फ्रीजर में है और एक रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट में है। और दोस्तों, ये ड्रेन ब्लॉक है इसकी, ये देख रहे हैं ना, पानी रुका हुआ है इसमें। ये ड्रेन ब्लॉक थी इसकी। अभी हम कैपिलरी की सहायता से इसको क्लीन करेंगे, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों, जो ओवर आइसिंग की जो इसमें प्रॉब्लम आ रही थी वो इसलिए आ रही थी, कस्टमर का डोर प्रॉपर बंद नहीं था, इस वजह से इसमें ये प्रॉब्लम आ रही थी ओवर आइसिंग की। और दोस्तों, अगर ये सिंगल डोर फ्रिज हो, सिंगल कूलिंग कोयल वाला फ्रिज होता तो नीचे कूलिंग नहीं होती, ऊपर इतनी आइसिंग हो जाती, नीचे कूलिंग आना बंद हो जाती और रिटर्न डक्ट इसकी ब्लॉक हो जाती।
ये हमने कैपलरी से इसको क्लीन करा है दोस्तों, दोबारा करेंगे। अच्छी तरह से कर देना चाहिए दोस्तों, ये दोबारा ब्लॉक जल्दी नहीं होनी चाहिए। अभी मैं इसमें एक पाइप डालूंगा और ये वॉशिंग मशीन के प्रेशर सेंसर वाला पाइप है। अभी फूंक मारकर जो कचरा वगैरह होगा सब बाहर आ जाएगा, इससे नीचे की तरफ कंप्रेसर ट्रे में चला जाएगा। अब हम पानी डाल के चेक करते हैं सक्सेस हुआ कि नहीं। फ्रेंड सक्सेस हो चुका है। तो इसमें पानी गिरने की जो प्रॉब्लम होती है ड्यूल कूलिंग कोयल वाले में, वो यहाँ से ड्रेन ब्लॉक होने की वजह से होती है वह दोस्तों। और ओवर आइसिंग की जो प्रॉब्लम थी इसमें, वो डोर प्रॉपर बंद ना होने की वजह से थी, क्योंकि डोर के आगे कस्टमर ने कुछ ऐसा सामान रखा हुआ था, बहुत हल्का सा डोर खुला रह जा रहा था, जो कि कस्टमर को भी नहीं पता चल रहा था। मैं गया, मैं जाते ही देखते ही आइस देखते ही समझ गया कि इसमें डोर खुला होने की वजह से प्रॉब्लम है। तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगर सिंगल कूलिंग कोयल वाला होता तो उसमें नीचे कूलिंग बंद हो जाती है। और दोस्तों ये हैंडल है इसका, ये हैंडल ऊपर उठाएंगे और बाहर आ जाएगा, इसमें कोई पेंच वगैरह नहीं होते। तो मैंने इसमें जुगाड़ करा है, आपको पता है हमारे देश में जुगाड़ हर चीज़ में लग जाता है, हम लोग जुगाड़ के खिलाड़ी हैं। और एक टेक्नीशियन को होना भी चाहिए दोस्तों, तभी तो काम कर पाएंगे हम लोग। ये देखिए मैंने सेंटर में पेंच लगाया है, एक स्क्रू सेंटर में लगाया है और एक स्क्रू मैं नीचे लगाऊंगा, फिर दो स्क्रू इसके साइड में लगाऊंगा यहीं पर ही, जिससे कि आप देखेंगे। और दोस्तों अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल पाए। और दोस्तों हमारी फ्रिज के लिए और भी वीडियो हैं गैस चार्जिंग से रिलेटेड लीनियर कंप्रेसर पर, वो भी ज़रूर वॉच करें, बहुत अच्छी वीडियो है।
और दोस्तों, कमेंट में आप अपना टॉपिक भी बता सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपके टॉपिक पर भी वीडियो बनाएं। जैसे जैसे मेरे पास में कंप्लेंट आ रही है उस हिसाब से मैं आपको कंप्लेंट की वीडियो बना के दिखा रहा हूँ कस्टमर एंड पर ही। आपको के लिए मैं वीडियो लाता रहूँगा। देखा दोस्तों, मजबूती से टाइट हो गया है। ये दो स्क्रू और मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो ये दोस्तों जुगाड़ है और कुछ नहीं है। ओके दोस्तों, thank you for watching my video और खुश रहिए, अच्छे से रहिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you for watching.